हेलो दोस्तों, कैसे हो आप सब? I hope कि आप सब बहुत अच्छे होंगे। आप सभी को Nitu ki Laziz Recipe में स्वागत है। तो आज मैं बनाने जा रही हूँ Nariyal ka Burada Recipe. तो आप देखिए मैं कैसे बनाती हूँ Nariyal ka Burada Recipe, वो भी आसान तरीके से। चलिए मैं बनाने जा रही हूँ। तो मेरी वीडियो अच्छी लगी तो please like share comment subscribe ज़रूर कीजिएगा और मेरी वीडियो को शुरू से एंड तक ज़रूर देखिएगा, ताकि आप लोग भी अपने घर में आसान तरीके से बना सकते हैं Nariyal ka Burada. तो चलिए दोस्तों, मैं बनाने जा रही हूँ Nariyal ka Burada. तो चलिए।
तो दोस्तों देखिए, यहाँ पे नारियल ले ली हूँ, एक नारियल का है बुरादा बनाऊँगी। तो यहाँ पे नारियल को छील लेती हूँ। इसको अच्छी तरह से छील लेना है, इसका जितना जो होता है ऊपर का छिलका वो सब निकाल लेना है और ऐसे आपको साफ-साफ नारियल को छील छील के रखना है। इस तरीके से छीलना है, थोड़ा सा भी नहीं रहना चाहिए। देखिए मेरा कितना साफ-साफ छिला गया है। तो इसी तरह सबको छील के धो लेना है। इस तरीके से धो लीजिए साफ से। तो इसे मैं फिर काट लेती हूँ, छोटा-छोटा टुकड़ा में काटना है दोस्तों, ताकि पीसने में आसानी हो। इसी तरह सबको काट लेती हूँ। देखिए कुछ इस तरीके से आपको काटना है। तो काट ली हूँ मैं, ऐसे बिल्कुल ऐसे ही काटना है आपको। बड़ा बड़ा काटिएगा तो फिर दिक्कत हो जाएगा पीसने में। तो एक मिक्सी में मैं पीस लेती हूँ इसको। आपको एक ही बार में नहीं पीसना है, ध्यान देना है यहीं पे। देखिए एक बार मैं पीसी हूँ तो अभी मोटा ही है, बीच बीच में आपको देखते रहना है। फिर मैं ये दोबारा पीसी हूँ, देखिए ये दोबारा मैं पीसी हूँ और आपको देखते रहना है। अभी भी नहीं हुआ है, एक बार और पीसूँगी मैं। तो एक बार मैं पीस ली हूँ। अब ये यहीं पे एक प्लेट में कॉटन का कपड़ा ले ली हूँ। अब इसी में सारा निकाल कर रख दूँगी। देखिए कुछ इस तरीके से रखना है आपको। यहाँ पे रख दी हूँ। अब इसी को फोल्ड कर लेती हूँ मोड़ के। उसके बाद इसमें जितना इसका जो नारियल का दूध होता है ना, उस सारा को निकालना है, बिल्कुल नहीं रहना चाहिए इसमें। एक कटोरी ले लेती हूँ, इसी में सारा दूध को निकाल दूँगी। देखिए सारा दूध को निकालना है, इस तरीके से आप निकाल लें सारा दूध को।
देखिए देखिए मेरा, मैं सारा दूध को निकाल ली हूँ। देखिए निकल गया। अब ये दूध को आप सब्जी में डालिए या फिर पी जाइए, बहुत फ़ायदा करता है। सब्जी में तो ज़रूर डालें। देखिए यहाँ पे मेरा सारा दूध इसका निकल गया है। तो यहीं आप प्लेट में रखती हूँ। देखिए इसमें बिल्कुल दूध नहीं है दोस्तों, देखिए बिल्कुल नहीं है, सारा दूध निकल गया है इसका। थोड़ा बहुत होगा भी तो आप आगे देखिए मैं क्या करती हूँ। तो यहीं पे गैस ऑन कर ली हूँ, एक पैन चढ़ा दी हूँ। देखिए कितना सुंदर लग रहा है ना। अब यहीं पे पैन मेरा गर्म हो गया। आपको आंच को है ना धीमी रखना, बिल्कुल तेज नहीं करना है दोस्तों। आपको इस पे, इस बात पे ध्यान रखना, आंच को बिल्कुल तेज नहीं करना, धीमी आंच में इसको चलाते रहना है पाँच मिनट। देखिए गैस का पूरा कम है। तो इसी तरह आपको चलाते रहना बीच बीच में, बीच बीच में नहीं, कंटिन्यू चलाना है। इसी तरह आपको चलाते रहना है ताकि इसमें पानी जो बचा होगा ना दूध, वो सूख जाए। देखिए मेरा बुरादा बन रहा है नारियल का। आंच को बिल्कुल कम रखना, बिल्कुल, और आपको चलाते रहना। नहीं चलाइएगा तो आपका कलर ब्राउन होने लगेगा, वाइट से ब्राउन होने लगेगा। तो इसको चलाते रहना जब तक इसका दूध थोड़ा बहुत जो भी होगा सूख जाए। तो देखिए इसी तरह आपको चलाते रहना, चलाते रहना, पाँच पाँच छः मिनट आपको चलाते रहना है दोस्तों। तो देखिए यहीं पे मेरा नारियल का बुरादा बन के रेडी हो गया है। तो मैं एक प्लेट में निकाल लेती हूँ दोस्तों। देखिए बन गया ना बुरादा। दोस्तों मैं एक बात बताना चाहती हूँ, आप नारियल ये Market का बुरादा लाइए खरीद कर और घर में बनाइए, दोनों में बहुत अंतर रहता है। वो ड्राई होता है और ये पूरा सॉफ्ट सॉफ्ट बना है। एक बार आप Market से ख़रीद कर लाकर और घर में बनाकर ट्राई कीजिए और Market वाला आप लाके एक बार देखिए कितना अंतर रहेगा। तो देखिए आसान है ना बनाने में होममेड नारियल का बुरादा। तो इसी तरह आप भी घर में बना के आप पूरी हो गया खास्ता में या फिर इसका लड्डू बना सकते हैं फिर या खीर में डाल सकते हैं, तो ये सब में आप डालें। तो देखिए कितना सुंदर बना है, देख लीजिए। आप इसको रख भी सकते हैं डब्बा में करके, बिल्कुल ख़राब नहीं होगा क्योंकि ये मेरा घर का है। तो अगर आपको मेरी वीडियो अच्छी लगी दोस्तों तो लाइक शेयर कमेंट सब्सक्राइब ज़रूर कीजिएगा। तो मिलती हूँ अगली वीडियो में, तब तक के लिए दोस्तों बाय बाय।